हेलो आपके लिए लेके आ गए हैं एक और किट का वीडियो तो यहां पर देख सकते हैं हमाई पास मौझूद है कलर अपके सारी एक्सेसरी के अंदर है एंड इसका जो MRP है वो है 500 रूपीस तो 500 रूपीस में आज हम देखने वाले हैं कि इस किट में आपको क्या-क्या मिलता है एंक किट आपको लेनी चाहिए तो गाई स्टाट करते हैं हमारे वीडियो की अन्बॉक्सिंग से तो गाई सबसे पहले किट में चैक कर लेते हैं कि क्या-क्या आता है तो यहां पर मेंशेंड है कि इसमें क्या-क्या प्रड़क्ट से ठीक है इसकी MRP मेंशेंड है 500 बोई आफ। कलरिंग यहां पर लिखा हुआ है। तो देखते हैं इसको खूबन करके। कर्ोटmem कर सकते हैं। तो यह मैंने इपन किया है, एपहरण है ईक हीần है.. मैं अब बताता हूं और घृत उसके क्या है.. वेस्ट्स पूपे की निखHHHHOhee का ओपस क्था हूं है.. यहाँ पर हमारे पास है cello की तरफ से आने वाले Axis Gel Pen तो यहाँ पर हमारे पास कुछ Gel Pen से नाइस फिर साइब में रखता हूँ और देखते हैं क्या है फिर हमारे पास आ गया है यहाँ पर हमारे पास तेन हमको देखने को मिल जाती है, Color Bombs, है न, यहां पर basically हमको Color Gel Pense देखने को मिलते हैं, यह ग्लेटर नहीं है, यह Normal Colored Pense है, ठीक है, तो नोट्स बनाने में आपर यूज कर सकते हैं, तो यहां पर Color Bombs को एक पैकेट देखने को मिलता है, ठीक है, इसमें कितने Pense हैं, यह 10, 10 Colored Pense आपको देखने को मिलते हैं, ओके, उसके बाद यह क्या चीज है, यहां पर गाईज यह है, Color Up 12 Clay Strip, तो गाईज, यहां पर हमें कुछ Clay Strip भी देखने को मिलते हैं, यह कुछ यूनिक चीज है, यह मुझे बाकी किट्स में नहीं दिखा था, हम गाईज, इससे पहले भी आपके लिए रिव्यू ला चुके हैं, जैसे आपने अल्रेडी देख लिया होगाए हो, तो गाईज, यहां पर हमाईपस Classmate है, आप सरा का माया बैगेस का रिव्यू लाना है, Classmate और Dom's कम अल्रीड आपके लिए लाच चुके हैं, तो गाईज, उनको भी आप चेक आउट कर सकते हैं, इस वीडियो को देखने के बाद, ठीक है, तो गाईज, यहां पर मैं बात कर रहा था, Clay Strip की, तो यहां पर आप देख सकते हैं, कुछ ऐसे Strip दिखता है, ठीक है, इसके अंदर क्या है, यह मैं खोल के आपको बाद में बताने वाला हूँ, अभी फिलाल इसको साइट में रखते हैं, बड़ी इंटरस्टिंग चीज लग रही है, मुझे यह, ओके, उसके बाद, यह क्या है भाई, ओके, यहां पर आ गया है, हमारे पास, कलर अपकी तरफ से अगें, 25 ओईल पेस्टल, तो वाईज, यहां पर ऑईल पेस्टल का साइट है, तो वाईज कुछ इस टाइप के कलर से, इनको यूज करके अभी देखने वाले हैं, फ़हले अद्बॉक्सिंग कर लेते हैं, ठीक है, यहां पर हमारे पास आ गया है, यहाँ पर यहां पर पर अगया है, एक और पेन, यह दूटलल का रहा है हैं, फिर पर हमारे पास निह पर अन लहां कर लेकोश कर अगया है, तो अज़क टाइप की पैकिंग इसकी कुछ ड्राइंग वगरा करने के लिए शीट भी दी हुई है देखने हैं बाद में क्या है लास्ट चीज हमारे पास जो यहां निकल के आ रही है वह है एक्टिवीटी बुक तो यहां पर एक एक्टिवीटी बुक है एक्टिवीटी नहीं जो बैग है वो पूरी तरह खाली हो चुका है गाई तो ओर रॉल हमारा यह जो बैग ता इसमें हमको यह सब कुछ देखने को गाई मिल जाता है तो यहां पर हमारी एक्टिवीटी बुक यहां पर हमारे पास मिलते हैं वेक्स के रेओन, स्केच पैन, क्ले स्टिप्स ओइल पेस्टिल्स, पाँज जैल पेन, पाँच मेकानिकल पेंसिल, और गाईज 10 कलर पेंस, तो ओर और 500 रुपीज में आपको यह सब देखने को मिलता है, अब गाईज हम इनको एक एक करके साब पर्डुक्स को डीटेल में टेस्ट करेंगे, और इनकी क्वानिटी को एक पेंसिल पेंसिल प्लास्टिक की पेंसिल है, टिक है, और इक रेजर है, इसको मैं दबाता हूं तो इसमें ऐसी लीड भी आती है, तो इससे रोगने के लिए हम जो उसके साथ बूका यसी का यूज करते है, ठीक है, इससे कुछ शेट करके देखते हैं कि कैसा यह चलती है, तो इससे कुछ शेट करता हूँ मैं, तो डाक है पेंसिल, अची चल रही है, काफी डाक है पेंसिल, आप इसा देख सकते हैं, उनिफॉर्म स्ट्रोक है, चलने में भी स्मूध है, ठीक है, तो अची चल रही है, हाँ पें कुछ और भी हम शेट करते हैं, इधर भी, ओके, तो और गाइस पेंसिल अच्छे लगी मुझे, और 0.7 में है, तो आप नॉर्मल लिखने के लिए भी इसको काफी अच्छे से यूज कर पाएंगे, है ना, इसको अगर आप नॉर्मल वागरा लिखते भी है, इससे की, हलो एवरीवन, तो उसमें भी ये अची चल रही है, ठीक ज़्यादा लाइट नहीं है पैंसिल, ठीक ठागडा आप, ठीक गईस, तो यह हमने शेट करके देखा, तो कुछ इससे की मेकनिकल पैंसिल लाती है, यह पूरा सका क्लिप वागरा सब प्लास्टिक का है, तो इसको आप अंदर कर देते हैं, तो इसको रखते हैं साइड में अब वाईज हमारे पास आकर है, हमारे जेल पैंस, तो यह पर आप देख सकते हैं, यह हमारे जेल पैंस है, यह थोड़े यूनीक लग रहे है मुझे, तो यहाँ पे मैंने एक pen निकाल लिया है यहाँ पे आप pen को देख पाएंगे guys यह है cello का access gel ठीक है open करता हूँ तो पूरा white design यहाँ पे दिया हुआ है and यहाँ पे हमें rubberized grip देखने को मिलती है ठीक है कुछ यहाँ पे cutouts भी दी हुए grip बनाने के लिए तो इससे लिखके मैं देखता हूँ कैसा चलता है यह pen तो यहाँ पे लिखते हैं हम लोग hello everyone तो काफी smooth है guys gel pen तो ठीक है जैसे आप यहाँ पे देख पा रहे हूँगा hello everyone okay subscribe to student yard okay guys तो काफी smooth मुझे pen लगा and साथ ही साथ guys अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो आप इसको friends के साथ share भी कर सकते हैं तो guys यह pen यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ कुछ इस्टाइप पर यह gel pen है तो काफी smooth चला बढ़ी है gel pen मुझे लगा open करके अगर मैं आपको दिखा हूँ तो वह भी दिखा देता हूँ मैं यहाँ पर आप इसको देखेंगे तो कुछ इस्टाइक में रिफिल आता है रिफिल में आप देख नहीं सकते हैं कितना इक बचा हुआ है क्योंकि उपर से वाइट कोटिंग चड़ी हुई है ठीक है 0.5 mm इसका पॉइंट साइज है तो इसको मैं बन कर देता हूँ इसको रखते हैं साइड में इसका MRP कितना है इस पैकेट का वो बता रहता हूँ अब इस पे सच मैंशन नहीं है बट मुझे 5 रूपीस फ़ला पैन लग रहा है ठीक है 5 से 10 रूपीस की बीच का अगली चीज़ हम टेस्ट कर लेते हैं इसके कलर बॉंस तो यहां पर यह जो चीज़ है इनका हम इंडिविश्यों रिव्यू भी आपके लिए लेकर आने वाले हैं ठीक है कलर बॉंस पर रिव्यू बनाएंगे को कंपेर करेंगे ऑक्टेन के जो कलर पैंस आते हैं उनसे ठीक है तो आपके आक आगे और क्रीगे क्टिक ब्लैक पॉपल ब्राउन एंड ब्लू एड पिक तो यह कुछ शेड सब को देखने को मिल जाते इनसे भी गाइस लिखे देखते हैं तो फिसको रखता हूं साइड में पैंज को यूपे तो आप को इसए पैले लेते हैं हम मिलें पिंक पैन ले लेते हैं इस से अब हम लिखे देखेंगे ओके कर थे थैंक्स वो खूंप शिरिग को कि तो काफी अच्छा चल रहा है और शेरिक दा वीडियो तो फैन्न की खासित क्या आपको बता देता तो भी अच्छा लग रहा है तो यहां पर आपको पास से दिखा देता हूं तो कुछ स्ट्राइप से चलता है स्मुझ टेस्ट भी इसका कर देते हैं हर बार की तरह तो स्मुझ तो डेफिनिटली होगा क्योंकि थोड़ा मोटा है ठीक है और वैसे भी जितने भी पैंस होते है सबसे जादा तो यहां पर हमारे पास आ गया है हमारी यह जो इस तो आज है की तो इसको इसको ऊपन कर जाती है तो यह है हमासी घ्ल Axe लगी यह तो मmpfen लेकर यह तो इसे तो उपन गिले तो बहुत बार देखा है म्योंक बता देता हूं कि कैसे हैं यह स्ट्रे favori तो अब मैंने इसको अंक्स कर लिया है बिसीकर इखे इस लिए चोलेट जैसा लग रागा है देखने में बड़ा प्यारा वे गए थे ठीक है तो चौकलेट जैसा लोगाँ इस तो यहां पर मैं देख लेता हुँ इन को निकालके दिखाता हूं ओके ठीक है तो यहां से तूट गया है बिलकुल लाइन से ग्रेट वाइस कुछ यह कच्छरे को हम साइट में करते हैं तो यहां पर आप देख सकते हैं कि कुछ इस ट्रिप दिये गए हैं आपको एंद आप से मिक्स नहीं हो रहा है कलर स्फ इस ट्रीप देखने का मिलते हैं आप इसको नेकर करके आप कुछ भी चीजे साब जाएं वह बना सकते हैं जब भी आ यहां कई का कुछ कर सकते आपको यहां पे देख लेगे हम उसको रीपोस्ट भी करेंगे शर्ली ठीक है इस तो इस ट्र कुछ बनाना तो पड़ेगा आप लोगों के लिए एक बात बता है इसकी स्मेल जो है नवा फूरूटी स्मेल है तो कई बात क्ले में स्मेल अच्छी नहीं आती वर इसकी स्मेल मुझे बहुत प्यारी लगी है यहां पर मैंने आपके लिए कुछ बनाया है यह देख सकते हैं अगली जीज़ चीज़ हमाहें यह वो आगए है वह आगए है लिग यह कुछ sketch pens यहां पर तो आप देख सकते हैं 12 sketch pen है इनको मैं open कर लेता हूं यहां से कुछ open हो गया है यहां पर mrp 40 है अगर आप लेकी mrp जानना चाहते हैं तो 50 रुपीस में को individual pack view मिल जाता है तो यहां पर हमारे पास कुछ sketch pen है ऐसे ठीक है तो यह कुछ sketch pen है सब्सक्राइब कर देख लेता हूं कैसी कॉलिटी है हमारी activity बुक पर ओके तो यहां पर हमारे पास जो हमारा diver है स्काइड डाइविंग कर रहा है तो इसको हम शेट करके देखते हैं ओके तो इस नॉमल sketch pen जैसे काम करते हैं वैसे ही है नथिंग स्पेशल जैसे नॉमल sketch pen आपने यूज करें होंगा वैसी नॉमल sketch pen से ठीक है अच्छे चाल रहा है कोई भी इशू नहीं है मुझे अलगा color करने में ठीक है यह आप देख सकते हैं इसका और भी में आपको बदे देता हूं तो कुछ इस त्राइप से दिखता है ठीक है इस ट्राइप से ऐसा दिखता है इसकी में थोड़ी सी मुझे ऐसा लग रहा है अंदर लगी बड़े डिजाइन ही असा है मतलब थोड़ी से आपर यह पैटन में दिटे को निकल कर गे तो और बेटर लगता वट ठीक है यह ऐसे कोई रहेरी च्ट नहीं इसकता नहीं है तो आगह देख लिते काई सर्फ यहांपर अब हमारे वेक्स मर्रेक्स करें में पीछे पहले आप देख रूपी से अमारे पीड़ा हुआ है इसको उपन हम सब्सक्राइब फिल यहां प्लू तो यहां पर देखने को मिलते हैं कुछ क्र ट्रॉक्ट का एक विंडू है उसको मैं फिल करता हूँ ओके तो स्मूज चल रहा है गाइस अना वैक्स क्रेवन स्मूज चल रहे कोई दिक्तर नहीं बढ़िया चल रहा है ठीक है एंड साइड में ब्लू कॉलर बर देता हूँ को कि है अकेई ठीक के ख Mensch और ये ठीक है ये थे हमारे वैक्स क्रेवन ठीक है आपने यूस करें काफी लेए से तूट जाएंगे मतलब ऐसे नहीं कई वैक्स कोई शूर नहीं लगा अच्छे है स्ट्रॉंग ओलेट का ठीक है लास्टी जो हमारे पास आ रही है वह देख लेते हैं तो लास्टीज हमारे पास आ गई हमारे की तरफ से आइल पेस्टल तो इसको उपन कर लेते हैं आइंड यहां पिसका मारे पी 90 रूपी से अगर आप लेते हैं तो यह इसको उपन कर लिया तो यहां पर मैंने इस पैकिंग को काट लिया है एंड इसको उपन करते हैं है थीकि एसको अपन कर लिया है अंदर हम उसका निकाल देता हूं इसको साइड बरगता हूं ओके तो आइंड गैस पीच्छा में एक चीज और मिली है इसमें पहले को कुछ ऐसा यह क्या है मैं आपको दिखा देता हूं वैस прим किया है इसमें अन्ट इसको उपन करते हैं का रोके तो आप इससा कुछ बॉक्स में बना सकते हैं। आप दछिस एक वहीं एक िंट कि षण्ट कि अपर which जें। तो इसका क्यों बना सकते हैं मुझसे अभी बननी रहा है आप लोग ये किट को लिने के बना सकते हैं इसको फिलाल में साइड में रख देता हूं ठीक है तो हम लोग डिरेक्ट आते हमारे ओईल पिस्टिल पर यहां पर मैं एक पिंक कलर ली लिया है एन एक रेड ली अब दे तो आप लेज आप देख सकते हैं अच्छे से ब्लेंड हो गया है ठीक है यहां पर किस्ताइब हो रहे हैं और पेस्टल समारे तो गाइस काफी मुझे अच्छे लगे ठीक एक दो कलर और यूज करके देख लेता हूं जैसे की ब्लू एंड डार्क ब्लू और स्काइब ब्लू तो इनको हम यूज करके देखते हैं यहां पर यह कैसा परफॉर्म करते हैं वह यहां पर थोड़ा साना बिसीकली आप यहां पर देखेंगे तो कुछ पार्टिकल से यहां पर लीव कर रहे हैं तो इतने स्मूथ रही है यह इनमें क्या एक इशू है कि यहां पर आप देखेंगे तो थोड़े थोड़े यह जो पार्टिकल है हमारे वह यह लीव कर रहे है तो यहाथ पर भी आ रहा है थोड़े से स्टेंज सी लीव कर रहा है ठीक है तो यह थोड़ा सापको निकालना पड़ेगा यह धियान रखिएगा तो बाकी तो यह अच्छे चल रहे है ठीक है बस इतमें एक शू है इनके जो ऑईल पेस्टल्स है यहाँ पे जब आप इन से जब हम इन से शेट करते हैं तो यहाँ पे थोड़ से दस्ट पारिटिकल से या फे जो भी सी के लिए पेस्टल के पारिटिकल से वह ऊपर थोड़ा सत्य पर रह जाते है तो आपको थोड़ा सा उनको साफ करना पड़ेगा ओके गाई तो यह था हमारा किट का रिव्यू मैं आपको कि एक बार आप हमारा जो डॉम्स किट का रिव्यू था रिव्यू था वह ज़रू देखें इसका रीजन यह कि जो हर केट है सब का प्राइस 500 रूपीज ही अच्छी बात है सब सेम प्राइस में आते हैं ठीक है बट गाईस यहाँ पर एक फाइदा यह कि किट से सब्सक्राइब भी बिल जाएगा तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक मैंने हाट बनाया था यह क्ले का तो गाईस नीचे अपने कॉमेंट्स आप जो भी है कैसा आपको किट लगा जल्दी से मुझे लिखके बताईए मैं हाट जरूर दूँगा आपको ठीक है काफी प्य और एन्हांस कर पाएंगे स्टेशने के बाले में तब तक के लिए गाइस बाइबाए आइल सी यू नेक्स वाण टेक केर